नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का Defence Simplified चैनल में। और आज हम बात करने वाले हैं आज की कुछ लेटेस्ट अपडेट्स के बारे में। तो चलिए जान लेते हैं। आज की पहली अपडेट में हम बात करेंगे इंडिया की next generation tactical anti radiation missile Rudram 1 के बारे में। दोस्तों 9 अक्टूबर 2020 को सुबह साढ़े दस बजे इंडिया ने rudram 1 का सफल परीक्षण किया है। यह एक tactical next generation anti radiation missile है जिसे सु थर्टी एम के आई द्वारा लॉन्च किया गया था, जो कि दुश्मन के रडार्स और सर्वेलेंस सिस्टम को डिस्ट्रॉय करने में यूज करी जाएगी। इस मिसाइल की लॉन्च स्पीड 2 माक की है, यानी साउंड की स्पीड से दुगनी रफ्तार से ये अपने दुश्मन के रडार्स पे हमला करने में सक्षम है। इसे DRDO द्वारा डेवलप किया गया है और आज का टेस्ट ओडिशा कोस्ट पे स्थित बालासोर टेस्ट रेंज से किया गया है। इस मिसाइल के आ जाने से indianairforce के पास ये कैपेबिलिटी आ गई है कि वो long range stand off distance से ही दुश्मन के खिलाफ सीड ऑपरेशंस यानी सप्रेशन ऑफ एयर डिफेंसेस को अंजाम दे सकती है। दोस्तों, किसी भी जंग से पहले एक देश की वायुसेना को दुश्मन के एयर डिफेंसेस और रडार्स को नष्ट करना होता है ताकि बाकी के एयरक्राफ्ट्स और आर्मी बैटलफील्ड में आराम से अपना काम कर सके। इसी काम को अंजाम देने के लिए rudram 1 मिसाइल का यूज किया जाएगा। आज का टेस्ट ये बताता है कि indianairforce rudram 1 को Sukhoi एयरक्राफ्ट के साथ इंटीग्रेट कर चुकी है। और अगर बात कर ले इसकी रेंज की, तो वो एयरक्राफ्ट की हाइट पे डिपेंड करती है कि वो किस ऑल्टीट्यूड पे फ्लाई कर रहा है। इस मिसाइल को 500 मीटर से लेके 15 किलोमीटर की हाइट से लॉन्च किया जा सकता है, जिसमें ये रेडिएशन एमिट करने वाले टारगेट को 250 किलोमीटर की दूरी से ही नष्ट करने में सक्षम है। चलिए इसकी और कैपेबिलिटीज़ और टेक्निकल डिटेल्स को एक सेपरेट वीडियो में कवर कर लेंगे। फिलहाल चलते हैं अपनी नेक्स्ट अपडेट की तरफ। Air chief marshal R K S Bhadauria ji ने अपने एक रीसेंट वेबिनार में ये कंफर्म किया है कि indianairforce और भी Netra airborne early warning and control system को प्रोक्योर करने जा रही है, जो कि DRDO द्वारा डेवलप किया गया है और इससे हमारी इंडिजीनस अवाक्स की स्ट्रेंथ और फ्लीट कैपेबिलिटीज़ को बढ़ावा मिलेगा, जो कि फ़िलहाल इनएडिक्वेट है टू फ्रंट वार को पाकिस्तान और चाइना के साथ लड़ने में। DRDO ने एयरबस 295 के बेस पे नेत्र 2.0 अवाक्स को डेवलप करने का प्रपोजल iaf को किया है। जैसे ही एयरबस और टाटा के बीच इन एयरक्राफ्ट्स की डील फाइनल हो जाती है, बट iaf अभी भी 5 और एम्ब्रायर E R J one forty five regional jet पे बेस्ड नेत्र अवाक्स को खरीदने में इंटरेस्टेड है। indianairforce फिलहाल एम्ब्रायर E R J one forty five पे बेस्ड 3 अवाक्स का यूज़ करती है और एम्ब्रायर अभी भी इन 3 एयरक्राफ्ट्स के लिए स्पेयर्स और सपोर्ट प्रोवाइड कर रही है। कुछ दिन पहले ये न्यूज़ भी आई थी कि इंडियन गवर्नमेंट एम्ब्रायर के कॉमर्शियल विंग को खरीदने में इंटरेस्टेड है, जिसमें E R J one thirty five, one forty और वन फोर्टी फाइव फैमिली भी शामिल है।
शायद ये एक रीज़न है जिसकी वजह से I F Embraer E R J one forty five based Netra two point zero को खरीदने में ज़्यादा इंटरेस्टेड है, ना कि एयरबस सी टू नाइन फाइव, क्योंकि एक नए एयरक्राफ्ट पे नेत्र को टेस्ट और रीसर्टिफाइड करने में बहुत सारा समय लगेगा। हाल ही में एम्ब्रार ने E R J one forty five X R that is extra long range को भी इंट्रोड्यूस किया है, जिसकी रेंज अब बढ़कर 2000 नॉटिकल माइल्स हो गई है। यह भी एक रीज़न हो सकता है कि indianairforce अब एम्ब्रार की तरफ झुक रही है। वैसे indianairforce के फ्यूचर अवाक्स की प्लानिंग की बात करें तो इंडिया को अभी 15 और अवाक्स की रिक्वायरमेंट है, जिसमें से 6 तो Airbus A three three zero based AWACS 2030 तक और दो I L seventy based Falcon AWACS 2026 तक पूरा करेंगे। बाकी की रिमेनिंग रिक्वायरमेंट iaf एम्ब्रार या एयरबस 295 द्वारा ही पूरा करेगी। आज की तीसरी अपडेट तेजस मार्क वन ए से जुड़ी है, जहां air chief marshal Shri R K Singh Bhadauria ji ने कंफर्म किया है कि तेजस मार्क वन ए की डील दिसंबर 2020 तक फाइनल कर ली जाएगी और 2023 से पहला प्रोडक्शन रेडी एयरक्राफ्ट भी डिलीवर कर दिया जाएगा, जो कि 2028 तक पूरे 83 एयरक्राफ्ट्स का प्रोडक्शन कर लिया जाएगा। हिंदुस्तान एयरोनॉटिक्स फिलहाल जीई के साथ 100 प्लस एफ फोर जीरो फोर इंजन्स का ऑर्डर डिस्कस कर रही है, जो कि 2021 तक पूरा कर लिया जाएगा। और रडार्स की बात करें तो हॉल ऑलरेडी E L M two zero five to ऐसा रडार्स का ऑर्डर्स इजरायली कंपनी को दे चुकी है। अब बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट अपडेट की तरफ। आज की next update upscaled UTTAM Aesa radar से जुड़ी है। दोस्तों, उत्तम एक active electronically scanned array radar है, जिसको फिलहाल तेजस मार्क वन ए के लिए डेवलप किया जा रहा है और इसका यूज़ तेजस मार्क वन ए की ब्लॉक 2 बैच के लिए किया जाएगा और उसके बाद तेजस मार्क 2 में इसे यूज़ करने का भी प्लान है। हाल ही में एक न्यूज़ निकल के आ रही है कि indianairforce इस रडार की प्रोग्रेस से बहुत सेटिस्फाइड है और इस रडार के अपस्केल्ड वर्जन को Sukhoi में लगाने के प्रपोजल को भी बैक कर रही है। इस बात का परिणाम स्वयं deputy air chief marshal Shri Sandeep Singh ji ने दिया है, जहां उन्होंने इस बात को कंफर्म किया है कि indianairforce uttam के अपस्केल्ड वर्जन को Sukhoi के लिए डेवलप करने में बहुत ही इंटरेस्टेड है। फिलहाल जो UTTAM Aesa radar Tejas mark one A और तेजस मार्क 2 के लिए डेवलप किया जा रहा है, उसमें 700 टी आर मॉड्यूल्स का यूज़ किया जा रहा है और आगे चलकर इन मॉड्यूल्स को 1000 तक करने का भी प्लान है, जिसको तेजस मार्क 2 के लेटर वर्जन्स और टी ई डी बी एफ में यूज़ किया जाएगा। और अगर हम Sukhoi को देखें तो Sukhoi इन सभी एयरक्राफ्ट से काफ़ी बड़ा है और इसकी नोज कोन का साइज़ भी काफ़ी बड़ा है, जिसका मतलब ये है कि इस एयरक्राफ्ट में एक लार्जर एंटीना और रडार को भी फिट किया जा सकता है, जिसमें लगभग 1200 से 1300 टी आर मॉड्यूल्स को इंस्टॉल किया जा सकता है। पर यह तभी मुमकिन है अगर इसके इंजन्स 8 से 10 किलो वोल्ट एम्पेयर की पावर रिक्वायरमेंट को मीट कर पाएँ।
यह radar gallium arsenide based semiconductor पर डेवलप किया गया है और इसे डेवलप करने वाली संस्था एल एक next generation gallium nitride based semiconductor वाले रडार को भी डेवलप कर रही है, जिसे आगे चलकर fifth generation advance medium combat aircraft यानी एमका में यूज़ करने का प्लान है। गैलियम नाइट्राइड बेस्ड रडार्स की performance gallium arsenide based radars से बेहतर होती है क्योंकि यह रडार्स कम पावर कंज्यूम करते हैं और कम हीट जनरेट करते हैं। फिर भी इसमें बेहतर electronic counter measures, small target detection और वाइडर बैंडविड्थ होती है। तो चलिए इस वीडियो में बस इतना ही रखते हैं। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब। जय हिंद।